राजस्तान की मुख्यमंत्री अशुक गैलोत के जनंदिन का उत्सव पूरा प्रदीश मना रहा है लेकिन उनकी पूरी जन्नी में बात करें उनकी चवी की तो राजनीतिक जानकार कहते हैं कि जब उनकी पहले मुलाकात इंद्रा गांदी से हुई थी उसी मुलाकात में उनकी नजर में गैलोत की चवी एक इमानदार और विश्वस्निय कारेकरता की बन गई थी बताया जो आता है कि 44 सालों में गांधी परिवार में कई पावर सेंटर बदली लेकिन गहलोत की इमानदार और विश्वस्निय कारेकर्था की छवी हमेशा काइम रही यही वज़ा है कि जब 24 साल बाद कॉंग्रेस ने गैर गांधी को राश्ट्रिय अध्रिक्ष बनाने का फैसला किया तो उसमें अशोक गहलोत का नाम सबसे पहले सामनी आया अशोक गहलोत की राजनितिक पाड़े की शिर्वात NSY कारेकर्था के तौर पर हुई थी वहीं BSE और Economics में आयमे करने के बाद गहलोत ने जय नराण व्यास युनिवरसिटी में चनाव के लिए लौ में प्रवेश किया अपनी बोलने की कलाम में पूरी तरह वे पारंगत नहीं होने के चलते लोगों ने गहलोत को वकालत नहीं करने के सलहा दी मगर युनिवरसिटी का चनाव लड़ने के लिए उन्होंने लौ में प्रवेश किया और वो चनाव हार गए इसके बाद पहला विधान सबाचनाव गहलोत ने 1977 में लड़ा लेकिन यह चनाव भी गहलोत हार गए इस चनाव को लड़ने के लिए गहलोत को अपनी मोटर साइकल तक बेशने पड़ी थी वही तीन साल बाद उन्होंने 1980 में पहला लोकसबाचनाव चीता इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़ कर नहीं देखा रागे बढ़ते गए और वर्तमान में वो राजस्थान की मुक्यमंत्र के रूप में जनता की सेवा कर रही है अज़ आपके इसलिय से रौनक पारिक के रिपोर्ट